हाई एब्रियोन आप सभी को फिर से एक नेव वीडियो पर स्वागत है ओडिशा रेबिन्यू इंस्पेक्टर यानी की आराई जो भी क्यांडिडेट्स आपलाई किये थे उनके एकजाम के लिए एक बड़ा खबर है जो कि मैं इसी वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो में आगे बड़ने से पहले अगर आप इस चैनल को पहली वा रही हो तो चैनल को सब्क्राइब कर दो तो चलिए आगे बड़ते हैं उडिशा सबोडिनेट स्टाफ सिलेक्शन कमिशन की तरफ से रेबिन्यू इनिस्पेक्टर 2021 की एकजाम डेट आ चुका है जो की नोटिफिकेशन की मदद से सभी का पताया गया है कि अगस्ट 29 सुंडे को आपका फार्स सिटिंग एकजामिनेशन 10 एम टू 12 नौन दू घंटे रहेगा उसके बाद सेकेंड सिटिंग आपका 3 पी एम से 5 पी एम तक दू घंटे के लिए रहेगा यह डेट आपको याद रखना है यहाँ पर आपका प्लान अप एकजामिनेशन देखते हैं जो की 400 मार्क्स की एकजाम रहेगा अबजेक्टिव्स टाइप सुई थी एम सी क्यू यानि की मॉल्टिपुल चोईस कुस्चिन रहेगा पेपर वान यानि की फार्स सिटिंग आपका जेनरल आवरनेस पचास कुस्चिन 100 मार्क्स एंड मैथमेटिक्स पचास कुस्चिन 100 मार्क्स के लिए यानि की इच कुस्चिन क्यारी 2 मार्क्स जो की टाइम रहेगा 10 से 12 नून तक उसके बाद आपका पेपर टु जो की टाइम रहेगा 3 पीम से 5 पीम तक जहां पे आपका general English रहेगा जो की 50 question 100 marks साथ ही computer test 25 question 50 marks with language test रहेगा audio language जो की 25 question 50 marks और आपका second sitting भी आपका 2 घंटे time रहेगा 100 questions 200 marks जो की cool मिला के आपका 200 question रहेगा 400 marks के लिए और time रहेगा 4 घंटे एक ही दिन में सो आप लोग आपका preparation को दमदार कीजिए ये ख़बर पाने के बाद तो आज कीसी वीडियो में बास यही बताना था याद रखें examination की date on 30 सगस्ट जेदारा किस संडे वीडियो कैसा लगा comment करके बताएं और साथ ही आपने दोस्तों को भी share कर दें उमीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आए तो एक like कर देना और चैनल पर नई हो तो subscribe कर देना subscribe करके bell icon के गंटी को प्रेस कर देना ताकि आपको सबसे पहले जब की notification मिल सके फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टपिक के साथ तब तक के लिए जैहिन जैजवनात